लंबी धारावाही परिनलिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है एम्पियर नियम का उपयोग करते हुए। परिनलिका किसी पाइप या नली के ऊपर तार को लपेटकर बनाई गई स्प्रिंग की तरह की, जिसमें धारा बह रही है। तो स्प्रिंग की तरह की एक कुंडली हो गई और इसमें धारा बह रही है, तो ये धारावाही परिनलिका हो गई। इसके भीतर इसकी अक्ष पर किसी भी बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करना है। बहुत ध्यान से देखें, एक धारावाही परिनलिका ली है हमने जिसमें आई धारा बह रही है, इसकी टोटल लंबाई एल है और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स, तार के फेरों की संख्या एन है। तो एकांक लंबाई में फेरों की संख्या एन बटे एल हो गई, इसे हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, एकांक लंबाई में तार में फेरों की संख्या। यहाँ सिमेट्री से अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होगा पूरी में, उसको हमने बी मान लिया है। अब देखिए हमने यहाँ से एक बंद पथ लिया है, A B C D A, ये बंद पथ एक बनाया है, कोई भी बंद पथ बनाया हमने। इस बंद पथ में ए टू बी इस रास्ते पर चुंबकीय क्षेत्र एक समान बी हुआ। हम जानते हैं कि धारावाही परिनलिका एक चुंबक की तरह व्यवहार करती है। अगर ये ऐसे लूप में धारा बह रही है, चुंबकीय क्षेत्र ऐसे हो गया और बाहर बल रेखाएं ऐसे होती हैं चुंबक में, यानी यहाँ चुंबकीय क्षेत्र ऐसे होगा इस तरीके से। तो नलिका के बीच में हमने एक पथ लिया A B B C C D D A. ये जो बाहर ये रास्ता है, यहाँ अगर समीप में कोई चुंबकीय क्षेत्र है तो इस रास्ते लंबाई, रास्ते की लंबाई में और चुंबकीय क्षेत्र 90 डिग्री का कोण हो जाएगा, तो B dot D L 90 degree होने से यहाँ चुंबकीय क्षेत्र का समाकलन जीरो हो जाएगा।
यहाँ भी जीरो होगा, नब्बे डिग्री कोण है, और यहाँ इस रास्ते पर चुंबकीय क्षेत्र अगर इधर है तो चुंबकीय क्षेत्र और लंबाई भी इधर हो गई, लेकिन अधिक दूरियों पर चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य होता है। जैसे एक धारावाही लूप ये हो और इस यहाँ बंद पथ है एक ऐसे बना लें, बंद पथ बना दिया, इस बंद पथ से गुजरने वाली संपूर्ण धारा शून्य है। कारण, धारा यहाँ इस तार में इधर बह रही है तो इसके साथ इधर भी बह रही है, यहाँ इधर बह रही है तो यहाँ इधर भी बह रही है, यहाँ इधर बह रही है तो यहाँ इधर बह रही है, यानी इधर इधर एक साइड में विपरीत साइड में, तो परिणामी धारा शून्य हो गई। इसके कारण अगर चुंबकीय क्षेत्र यहाँ नीचे है तो इसके कारण ऊपर होगा और जीरो हो जाएगा। तो कुंडली पर, परिनलिका उसके जो बाहर होता है अधिक दूरियों पर, वहाँ चुंबकीय क्षेत्र शून्य होता है। यहाँ चुंबकीय क्षेत्र शून्य हो गया बाहर अधिक दूरियों पर। यहाँ अगर चुंबकीय क्षेत्र है तो ये थीटा कोण 90 डिग्री हो जाएगा, यहाँ 90 हो जाएगा और अधिक दूरियों पर चुंबकीय क्षेत्र जीरो। तो ये जो बंद पथ है, जरा इस बंद पथ पर एम्पियर का नियम लगाते हैं। एम्पियर का नियम क्या है कि बंद पथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन। तो देखिए हम कई पथ ले रहे हैं इसमें अलग-अलग से, ए से बी का रास्ता, बी से सी, सी से डी और डी से ए। ए से बी लाइन इंटीग्रल करते हैं चुंबकीय क्षेत्र का। ये क्या है? चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन A to B. A to B एक पथ है, ए टू बी एक पथ है, उस पथ के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र इधर है, लंबाई इधर है, तो थीटा का मान जीरो हो गया, कोस जीरो वन होता है तो ये बी डी एल आ गया। बी टू सी में, बी टू सी में चुंबकीय क्षेत्र ऐसे, रेखीय खंड ऐसे, लंबाई ऐसे, कोण नब्बे डिग्री, कोस नब्बे जीरो, तो ये जीरो आ जाएगा।
C to D, C to D बाहर अधिक दूरियों पर चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य होता है। लंबाई तो बाहर क्षेत्र जीरो होने से बी डी एल जीरो हो जाएगा। और डी टू ए लंबाई ऐसे, चुंबकीय क्षेत्र ऐसे 90 डिग्री कॉस 90 जीरो, तो केवल ये बच गया, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो। इन सब स्थितियों का रेखीय समाकलन चुंबकीय क्षेत्र का जीरो हो गया, केवल ये बच गया, केवल यहाँ का चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन बच गया, ये बच गया। Integration A to B, B dot D L, ये बच गया, बी डी एल आ गया ए टू बी, और चूंकि बी सब जगह कांस्टेंट है तो बी बाहर और D L A to B लंबाई एल हो गई, परिनलिका की लंबाई एल। तो बी एल और बी का मान एल लंबाई में जो फेरे होंगे वो एन इंटू एल हो जाएंगे। चुंबकीय क्षेत्र का ये पूरा टोटल होना चाहिए एम्पियर के नियम से म्यू जीरो इंटू आई, और आई संपूर्ण धारा, संपूर्ण धारा ऐसे हो गई क्योंकि एक तार में धारा आई बह रही है ऐसे, और ये इस बंद पथ के हिसाब लगा रहे हैं, तो इस बंद पथ का मतलब इस तार की धारा, ये धारा कितने फेरे हुए, एक तार में धारा आई है, और कुल तार के फेरे कितने हैं, एल लंबाई में फेरों की संख्या एन इंटू एल, एन एकांक लंबाई में तार के फेरों की संख्या मानी गई है, तो एल लंबाई में फेरे एन इंटू एल हो जाएंगे, और एक फेरे में धारा आई है तो कुल धारा, संपूर्ण धारा एन एल इंटू आई हो जाएगी। एल से एल कैंसिल हो गया तो बी का मान mu zero N into I ये आ गया, म्यू जीरो एन आई।